हेलो फ्रेंड्स, आयुर्वेद में कई पेड़ पौधे फल फूलों का इस्तेमाल कई बीमारियों को दूर करने के लिए किया जाता रहा है। इन्हीं में से एक है अर्जुन का पेड़। इस पेड़ में कई औषधीय गुण होते हैं, इसलिए अर्जुन के पेड़, छाल, पत्ते, फल और जड़ों का उपयोग कई स्वास्थ्य समस्याओं को ठीक करने के लिए करते हैं। लेकिन इस वीडियो में सिर्फ अर्जुन के फल के फायदों के बारे में जानेंगे। अर्जुन का फल दांतों, हड्डियों और स्किन के लिए काफ़ी लाभकारी होता है। अर्जुन के फल के फायदे। अर्जुन के पेड़ से मिलने वाला फल हेल्थ के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। यह कई तरह की बीमारियों को दूर करने में सहायक होता है। इतना ही नहीं, अर्जुन के फल से स्वास्थ्य को कोई नुकसान नहीं होता है, इसलिए आप सीमित मा-, सीमित मात्रा में इसका सेवन आसानी से कर सकते हैं। त्वचा के लिए लाभकारी अर्जुन का फल। अर्जुन के फल का स्वाद कसेला होता है। यह त्वचा की कई समस्या को दूर करने में सहायक होता है। अर्जुन का फल त्वचा की झुर्रियों, दाग धब्बों और मुहासों से निजात दिलाता है। यह बढ़ती उम्र के लक्षणों को भी दूर करता है। इसके लिए अर्जुन के फल का पाउडर बना लें, इसे शहद के साथ मिलाकर चेहरे पर लगाएं। इससे आपकी त्वचा बेदाग और साफ नजर आएगी। स्किन को ग्लोइंग बनाने के लिए अर्जुन के फल को खाया भी जा सकता है। अर्जुन का फल और पेड़ दोनों फायदेमंद होते हैं। हड्डियों की परेशानी दूर करे अर्जुन का फल। हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए अर्जुन के फल का सेवन करना काफ़ी फायदेमंद होता है। यह हड्डियों को ताकत देता है। हड्डी टूटने पर भी अर्जुन के फलों का उपयोग किया जा सकता है। इसमें मौजूद तत्व हड्डी को जल्दी जोड़ने में मदद करते हैं। इसके अलावा आप चाहे तो अर्जुन के छाल का पाउडर भी दूध के साथ ले सकते हैं। इससे भी हड्डी जोड़ने में मदद मिलती है। हड्डियों के लिए अर्जुन की छाल भी फायदेमंद होती है। मुंह की दुर्गंध दूर करे अर्जुन का फल। अगर आपको मुंह से जुड़ी कोई समस्या है तो आप अर्जुन के फल का उपयोग कर सकते हैं। अर्जुन का फल मुंह की दुर्गंध, दांतों की कैविटी, मसूड़ों की समस्या, दांतों में दर्द, दांतों से खून आना और दांतों के संक्रमण को दूर करने में उपयोगी होता है। इतना ही नहीं, यह मुंह के अल-, मुंह के अल्सर को भी ठीक करने में सहायता का हो, सहायक हो सकता है। अर्जुन के पेड़ के फल के साथ ही अर्जुन की छाल भी दांतों के लिए काफ़ी फायदेमंद होती है। हृदय के लिए उपयोगी अर्जुन का फल। हृदय को स्वस्थ रखने के लिए भी अर्जुन का फल फायदेमंद होता है। आजकल हृदय रोगियों की संख्या बढ़ती जा रही है। ऐसे में हेल्दी डाइट लेना बहुत ज़रूरी है। हृदय को स्वस्थ रखने के लिए आप अर्जुन के फल का सेवन भी कर सकते हैं।
मूत्र मार्ग की समस्या दूर करे। कई लोगों को पेशाब में रुकावट की समस्या होती है। ऐसे में अर्जुन के फल का सेवन करना फायदेमंद माना जाता है। इसके सेवन से पेशाब में रुकावट की समस्या दूर होती है। अगर आपको पेशाब से जुड़ी कोई समस्या है तो आप डॉक्टर की सलाह पर अर्जुन के फल का उपयोग कर सकते हैं। अर्जुन का फल कैसा होता है? अर्जुन का फल काफ़ी पौष्टिक होता है। यह स्वाद में कसीला होता है। यह फल सफ़ेद या पीले मंजरियों में लगे होते हैं। इस फल में हल्की सी सुगंध होती है। जब अर्जुन का फल कच्चा होता है तो यह हरे पीले रंग का दिखाई देता है। पकने के बाद यह पूरा लाल रंग का हो जाता है। आप भी अर्जुन के फल का सेवन कर सकते हैं, लेकिन सीमित मात्रा में ही इसका सेवन करना चाहिए। यह एक सिर्फ चिकित्सकीय अनुभव है, इसलिए अर्जुन के फल का सेवन करने से पहले आयुर्वेदिक डॉक्टर की सलाह जरूर लें। डॉक्टर आपको अर्जुन के फल को लेना है या नहीं, इस बारे में सही सुझाव देंगे। Thank you very much. Please like, share and subscribe.